अस्सलामुअलैकुम welcome to my youtube channel. आज हम fry bhendi बनाने की recipe देखेंगे, जो बनाने में सिंपल और टेस्टी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये पाव किलो वॉश की हुई bhendi है। इसको हम इस तरह से टुकड़े कर लेंगे, मीडियम साइज़ के टुकड़े। पैन गरम हो चुका है, इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद bhendi fry कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसी तरह fry करेंगे, हाई फ्लेम पर रखकर। दो से तीन मिनट हो गए, अब ढक कर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखकर पकाना है। पाँच मिनट हो चुके हैं, ये देखिए bhendi थोड़ा स्मूथ हो चुकी है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके ढक कर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और एक अंडा डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करा हुआ अंडा है। अब हम अंडे को पकने के लिए फिर से ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए अंडा भी पक चुका है। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप ये fry bhendi के साथ अंडे वाली recipe ज़रूर ट्राई करना। अंडे को bhendi के साथ अच्छी तरह से मिक्स करके दो मिनट के लिए फिर से पकाएंगे। ऑयल सेपरेट होने तक पकाएंगे। ये देखिए ऑयल सेपरेट हो चुका है, हमारी fry bhendi तैयार है। इसको हम प्लेन राइस या रोटी दोनों के साथ खा सकते हैं। ये टेस्टी fry bhendi breakfast या लंच बॉक्स के लिए बेस्ट डिश है। आप भी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी कैसे बनी। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।